Sima Chetna Manch के अध्यक्ष श्री निखिल चंद जी सरकार, श्री प्रांजल जी शैकिया, इस देश के माने जाने आर्टिस्ट प्रोफेसर श्रीमती प्रतिमा नियोगी, Shri Paritosh Ghosh vice president IN academy, Shri Ranjit Das ji MLA और भारत सरकार के मंत्री श्री Sarbananda ji Sonowal, राष्ट्रीय महासचिव भाजपा श्रीमान राम माधव जी, डॉक्टर महेंद्र सिंह यहाँ के इंचार्ज प्रभारी, श्री फणींद्र शर्मा यहाँ के जनरल सेक्रेटरी हैं, यहाँ उपस्थित मेरे सभी सम्मानित बहनों एवं भाइयों, बहनों भाइयों, जिस समय इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए मुझे निमंत्रण मिला, मैं यही सोच रहा था कि यदि मैं भारत और बांग्लादेश की सीमा पर निरीक्षण करने जा रहा हूं तो वहां 100, 200, 400, 500 लोग होंगे, उनके साथ मेरा मिलना होगा, उनके साथ हमारी बातचीत होगी और बॉर्डर की समस्याओं के संबंध में मुझे जानकारी कुछ मिल जाएगी। लेकिन यहां आने के बाद जो यह दृश्य मैं अपनी आंखों के सामने देख रहा हूं, बहनों भाइयों, किसी राजनीतिक पार्टी की सभा भी इसके आगे छोटी है। और इसे मैं कहना चाहता हूं, जैसे लगता है कि एक जन समुद्र, यदि और बड़ी घोषणा हो जाती और बड़ा प्रयास होता तो यहां तो पूरा जन समुद्र ही दिखाई देता। और मैं आप लोगों का अभिनंदन करना चाहता हूं, केवल शब्दों के माध्यम से अभिनंदन नहीं करना चाहता हूं, शीश झुकाकर आप लोगों का अभिनंदन करना चाहता हूं। इसलिए शीश झुकाकर आपका अभिनंदन करना चाहता हूं क्योंकि आप केवल सीमांतवासी नहीं हैं, बल्कि आप सीमांत रक्षक की भी भूमिका निभा रहे हैं। और हमारे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के जवानों ने, अधिकारियों ने मुझे बतलाया कि क्षेत्र की जनता का हम सबको भरपूर सहयोग प्राप्त होता है।
कुछ सूचनाएं भी जनता के द्वारा प्राप्त होती हैं, यह मुझे बतलाया गया है। उत्तर पूर्व के राज्यों का जहां तक सवाल है, इसे मैं स्वीकार करता हूं। आजादी हासिल हुए लगभग 68 इयर्स गुजर गए, लेकिन उत्तर पूर्व के इन राज्यों का डेवलपमेंट जितना होना चाहिए था वह नहीं हो पाया है। और आपको मैं याद दिलाना चाहता हूं, सभी सरकारों ने कुछ न कुछ किया, लेकिन आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने एक चिंता की। उन्होंने कहा कि दिल्ली से ही उत्तर पूर्व के राज्यों का विकास नहीं किया जा सकता, इसलिए उत्तर पूर्व राज्यों के विकास के लिए एक अलग से मिनिस्ट्री ही बना देनी चाहिए। और इसीलिए उन्होंने डोनर मिनिस्ट्री पहली बार बनाने का काम किया था। पहली बार डोनर मिनिस्ट्री बनी थी और वह डोनर मिनिस्ट्री इस समय काम कर रही है। और मैं यह भी मानता हूं, उत्तर पूर्व के राज्यों का विकास न होने के कारण यहां पर उग्रवादी समस्याएं भी निरंतर बढ़ती चली गईं, इंसर्जेंसी प्रॉब्लम। लेकिन अब हम लोगों ने भी संकल्प लिया है विकास का, उत्तर पूर्व के राज्यों का। लेकिन बहनों भाइयों, कोई भी सरकार छह महीने, साल में, डेढ़ साल में इतने बड़े क्षेत्र का विकास नहीं कर सकती, लेकिन विकास का सिलसिला प्रारंभ हुआ है, यह उत्तर पूर्व के राज्य की जनता को दिखाई देना चाहिए। इसे मैं स्वीकार करता हूं, दिखाई देना चाहिए। और मैंने कल भी कहा था और आज भी मैं कहना चाहता हूं कि जो लोग भी इंसर्जेंट एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हैं, उग्रवादी गतिविधियों में इन्वॉल्व हैं, उनसे मैं अपील करना चाहता हूं कि आप हिंसा का रास्ता छोड़िए, आप मुख्य धारा में शामिल हो जाइए, क्योंकि हम साफ नीयत के साथ इस उत्तर पूर्व के राज्यों का विकास करना चाहते हैं और हिंदुस्तान के हिंदुस्तान के अन्य राज्यों की कैटेगरी में लाकर हम उत्तर पूर्व के राज्यों को खड़ा करना चाहते हैं। एक बार हमें अवसर देकर तो देखिए, हमारा सहयोग करिए, हमारी यह अपील है। हमें कम से कम पांच वर्षों तक काम करने का अवसर दीजिए, हम नहीं करेंगे। लोकतांत्रिक व्यवस्था में जनता के हाथों में सब कुछ है, लेकिन अवसर मिलना चाहिए, क्योंकि साफ नीयत से हम करना चाहते हैं। दौड़ दौड़ कर मैं सारे हिंदुस्तान के सभी सीमाओं पर निरीक्षण करने के लिए मैं जा रहा हूं, क्या कमी है, क्या होना चाहिए, कैसे हो सकता है, लोगों से बातचीत करके रास्ते की मैं तलाश कर रहा हूं।
और मैं जानता हूं इस सच्चाई को, धुबरी के क्षेत्र में भी जो सीमा के पड़ोस में जनता रहती है उसको कितनी बड़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। मुझे Sarbananda Sonowal बतला रहे थे, कह रहे थे कि साहब यहां एक भी कोई बड़ा स्कूल कॉलेज नहीं है। मैंने सर्बानंद जी को कहा कि सर्बानंद जी, आप स्कूल कॉलेज के लिए पहला काम यह करिए कि आप स्वयं लिखिए और मैं स्वयं इस संबंध में संबंधित मंत्री से बात करूंगा कि जल्दी से जल्दी यहां पर उसकी घोषणा हो जानी चाहिए। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं, शिक्षा का मनुष्य के जीवन में सबसे बड़ा महत्व है। यदि हम इंसान को बुलंदियों तक ले जाना चाहते हैं तो पहला काम जो करना होगा उसको शिक्षा देनी होगी। वही शिक्षा हम चाहते हैं कि हमारे सीमांत क्षेत्र में रहने वाले लोगों को मुहैया होनी चाहिए। शिक्षा यदि मिलेगी तो आपके पास सब कुछ है, बहुत बड़ी ताकत है, जिसे ह्यूमन रिसोर्स कहते हैं, जनशक्ति आपके पास है। इतना ही नहीं, प्राकृतिक संपदा की भी कोई कमी नहीं है। आपके अंदर टैलेंट, प्रतिभा की भी कोई कमी नहीं है। कठोर परिश्रम करने से भी आप पीछे हटने वाले नहीं हैं। क्यों नहीं हो सकता है नॉर्थ ईस्ट के राज्यों का विकास? ये हमारी समझ के परे है। अभी हमारे श्री निखिल चंद जी सरकार जब भाषण दे रहे थे, उनके भाषण को मैं बहुत ही गौर से सुन रहा था। उन्होंने बतलाया कि यहां न रास्ता है, न सुरक्षा है, न अस्पताल है, न डॉक्टर है, न रोजगार है, न बिजली है। तो मैं लोगों से पूछ रहा था कि यहां यदि कुछ नहीं है तो है क्या? लेकिन बहनों भाइयों, है क्या, इस पर विचार करने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि भले ही सीमांत क्षेत्र में रहने वाले लोगों की जेब में पैसा भले ही न हो, लेकिन उनके जिस्म में पसीना है और इज्जत की जानी चाहिए तो उस पसीने की इज्जत की जानी चाहिए। पसीने से पैसा पैदा होता है, पैसे से पसीना पैदा नहीं होता है। हिंदुस्तान में पैदा करने वाले की इज्जत की जाती है सबसे अधिक, पैदा होने वाले की उतनी इज्जत नहीं जो पैदा करने वाला होता है, यानी जो पिता होता है उसकी ज्यादा इज्जत की जाती है। पैसा आपके पास परिश्रम है, पसीना है, फिर भी रोजगार नहीं है, काम करने का अवसर आपको उपलब्ध नहीं हो पा रहा है।
हमारी दिली ख्वाहिश यदि कोई पूछे तो मैं कहना चाहूंगा, मैं चाहता हूं ऐसे हालात यहां पैदा पैदा हो जाएं इस नॉर्थ ईस्ट में, उत्तर पूर्व के राज्यों में, या उत्तर पूर्व के राज्यों का रहने वाला कोई भी व्यक्ति मौके और मुकद्दर का मोहताज न रह जाए, ऐसे हालात पैदा हो जाएं। मैं यह चाहता हूं मौके और मुकद्दर का मोहताज कोई न रह जाए। मुझे जानकारी मिली है कि यहां पर हमारे मुस्लिम भाई भी बड़ी संख्या में आए हैं और अपने असमिया भाइयों को भी कहना चाहता हूं, आपके सामने एक बड़ी और चिंता है, एक बड़ी यह चिंता है, आपकी आइडेंटिटी, आपकी पहचान किसी भी सूरत में नहीं समाप्त होनी चाहिए। तो मैं आपको यकीन दिला दिलाकर जाना चाहता हूं कि इसके लिए हमको चाहे जितनी भी ताकत क्यों न लगानी पड़े, हम आपकी पहचान, आपकी आइडेंटिटी को किसी भी सूरत में समाप्त नहीं होने देंगे। मैं आपको यकीन दिलाकर जाना चाहता हूं। हमारी सरकार प्रयत्नशील है। हमारे प्रधानमंत्री जी बार बार नॉर्थ ईस्ट के राज्यों की चिंता करते हैं। भूकंप आया रात को लगभग साढ़े चार बजे, सवेरे छह बजे प्रधानमंत्री जी का टेलीफोन मेरे पास आ गया कि राजनाथ जी आप गुवाहाटी में हैं, देखिए क्या हो गया, कहीं कोई बड़ी क्षति तो नहीं हुई है। मैंने धड़ाधड़ असम के मुख्यमंत्री से बात की, मणिपुर के मुख्यमंत्री से, मिजोरम के मुख्यमंत्री से, और भी मुख्यमंत्रियों से मैं बात करने की कोशिश कर रहा हूं। तुरंत एनडीआरएफ की दो टीम हवाई जहाज से मणिपुर इम्फाल के लिए विदा कर दी गई। यह चर्चा मैं इसलिए कर रहा हूं कि सचमुच नॉर्थ ईस्ट के राज्यों के प्रति हमारी सरकार पूरी तरह से संवेदनशील है, इसलिए इसकी मैं चर्चा कर रहा हूं। जहां तक सीमा सुरक्षा का सवाल है, मैं जानता हूं असम की लगभग दो किलोमीटर की सीमा बांग्लादेश से लगी हुई है, लेकिन कई ऐसे स्थान हैं जहां पर अभी गैप हैं। बांग्लादेश से यदि कोई आना चाहे तो आ सकता है। बांग्लादेशी इन्फिल्ट्रेटर्स भी कभी कभी आ जाते हैं। गायों की तस्करी के बारे में मुझे जानकारी मिली, फेक करेंसी, लेकिन गायों की तस्करी के बारे में आपको मैं बतलाना चाहता हूं। आज के एक साल पहले गायों की तस्करी यहां से बांग्लादेश के लिए जो होती थी वह 21 लाख 21 लाख से अधिक होती थी। मैं पश्चिमी बंगाल के बॉर्डर पर गया था और अपने बीएसएफ के अधिकारी और जवानों को बुलाकर मैंने एक लक्ष्य दिया था चाहे इसके लिए आपको कितना भी पसीना क्यों न बहाना पड़े, चाहे जो भी कदम क्यों न उठाना पड़े, गायों की तस्करी यह रुकनी चाहिए। और आज मुझे यह बतलाते हुए बेहद खुशी हो रही है, एक साल पहले जहां पर 21 लाख गायों की तस्करी बांग्लादेश को होती थी, आज केवल उसकी संख्या तीन साढ़े तीन लाख रह गई है। इसे और आगे भी मैं कम करना चाहता हूं, इसको मैं समाप्त करना चाहता हूं। बहनों भाइयों, कुछ समय चाहिए, क्योंकि जहां गैप है, जिन बॉर्डर पर जहां से लोगों का आना जाना होता है, उसको हम रोकने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे करीमगंज का जो बॉर्डर है, लगभग साढ़े तीन चार किलोमीटर का है, वो खुला हुआ है। वहां के लिए जो भी पैसा देना चाहिए हमने पैसा दे दिया है। और कल मुझे वहां बतलाया गया है कि दिसंबर 2016 तक वहां पर फेंसिंग का काम वो पूरा कर लेंगे, ताकि कोई गैप न रह जाए। अब इधर आज धुबरी में आया हूं, धुबरी भी मैं बॉर्डर आउट पोस्ट पर गया था, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के अधिकारियों के साथ भी हमारी बातचीत हुई है। उनसे मैंने पूछा कि कब तक यह काम हो सकता है, तो कुछ तो ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर कि गैप को, जो गैप है सीमा पर, जहां से आना जाना होता है, उसको रोकने के लिए एक टीम हम लोगों ने बना दी है, एक्सपर्ट कमेटी बना दी है कि वह यह बतलाए कि जो रिवराइन है, रिवराइन में जो गैप्स हैं उनको रोकने के लिए हमको कौन से तरीके अपनाने चाहिए। कुछ तरीके हम लोगों ने अपनाए हैं, पायलट प्रोजेक्ट्स हम लोगों ने चलाए हैं। अब हम देखते हैं कि वह पायलट प्रोजेक्ट्स कितने सफल होते हैं। ये किया है हम लोगों ने, लेकिन और भी उसका हम अध्ययन करा रहे हैं। और मैं समझता हूं कि दो तीन चार महीने में वह फिजिबिलिटी रिपोर्ट हमारे पास आ जाएगी, तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि जल्दी से जल्दी चाक चौबंद बॉर्डर की सुरक्षा व्यवस्था सुनिश्चित करने के लिए जो भी कदम उठाना होगा हम कदम उठाएंगे। आपको मैं यकीन दिलाकर जाना चाहता हूं, हम करेंगे। और आज के अवसर पर बहुत कुछ ज्यादा मैं समझता हूं कि कहने की मुझे आवश्यकता नहीं है। वैसे नॉर्थ ईस्ट की समस्याओं पर बराबर हम लोगों की नज़र बनी हुई है। मैं तो सचमुच आभारी हूं, धन्यवाद देना चाहता हूं Sima Chetna Manch को, जो Sima Chetna Manch इतने प्रभावी तरीके से इस सीमा क्षेत्र में काम कर रहा है कि आम जनता का उसे विश्वास हासिल है। किसी माइक की जरूरत नहीं, कुछ नहीं, फिर भी इतनी बड़ी संख्या में Sima Chetna Manch के कार्यक्रम में लोग उपस्थित हो गए। यानी समर्पण भाव से काम करने वाले हैं लोग हैं। मैं कहूंगा निखिल चंद सरकार जी से और उनकी पूरी टीम से कि समय-समय पर आप हमें बतलाते रहिए कि हमें क्या करने की जरूरत है सीमा सुरक्षा के लिए। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि अपनी क्षमता के अनुसार जितना अधिक जो कुछ भी संभव हो सकेगा वो हमें करने की मैं कोशिश करूंगा। और आज के अवसर पर ज्यादा कुछ न कहते हुए मैं पुनः एक बार शीश झुकाकर आप सभी का अभिनंदन करता हूं और Sima Chetna Manch के प्रति भी आभार व्यक्त करते हुए अपना निवेदन समाप्त करता हूं।